मोदी सरकार के खिलाफ विपक्ष के अविश्वास प्रस्ताव पर आज से loksabha में चर्चा होगी। दोपहर 12 बजे से शाम 7 बजे तक अविश्वास प्रस्ताव पर loksabha में चर्चा होगी। विपक्ष को करारा जवाब देने के लिए BJP संसदीय दल की बैठक में रणनीति पर भी चर्चा होगी। अविश्वास प्रस्ताव को लेकर रणनीति पर हुई चर्चा में PM Modi भी शामिल हुए। अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा से पहले बैठक और बैठक में कैसे विपक्षी पार्टियों को काउंटर किया जाए और कैसे जो सवाल है उसके जवाब दिए जाएं, इसको लेकर ये पूरी स्ट्रैटेजी बनाई गई है। और बैठक में PM Modi भी मौजूद हैं। और आपको बताते चले कि loksabha की जो कार्यवाही है उसमें 12 बजे तक के लिए स्थगित हो गई है बताया जा रहा है, लेकिन उससे पहले ये बैठक और बताया जा रहा है कि इस दौरान Manipur हिंसा को लेकर भी बातचीत हो सकती है। अविश्वास प्रस्ताव पर loksabha में दोपहर 12 से शाम 7 बजे तक चर्चा होगी। चर्चा में आज 12 बजे Congress नेता राहुल गांधी बोलेंगे। इस अविश्वास प्रस्ताव में Congress की ओर से राहुल गांधी, गौरव गोगोई, मनीष तिवारी और दीपक बोलेंगे। सत्ता पक्ष भी रणनीति बनाने में जुटा हुआ है। सूत्रों के मुताबिक सत्ता पक्ष की तरफ से 20 वक्ता बोलेंगे। BJP सांसद निशिकांत दुबे BJP की तरफ से चर्चा पर सबसे पहले बोलेंगे और इसके अलावा केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी, निर्मला सीतारमण, ज्योतिरादित्य सिंधिया, राज्यवर्धन सिंह राठौर चर्चा में भाग लेंगे। 8, 9 और 10 अगस्त को चर्चा होगी। 9 अगस्त को गृहमंत्री अमित शाह भी विपक्ष का जवाब देंगे। वहीं 10 अगस्त को PM Modi जवाब देंगे। तो देखिए क्या है प्रस्ताव, सरकार के पास बहुमत है या नहीं इसकी जांच होती है। संख्या बल का सदन में शक्ति प्रशिक्षण होता है। सत्ता पक्ष के लिए सदन का विश्वास बहुत जरूरी है। loksabha के सदस्य ये वोट करते हैं और सत्ता में बने रहने के लिए बहुमत साबित करना बेहद जरूरी होता है। तो और देखिए इससे पहले कितने अविश्वास प्रस्ताव आए हैं। इंदिरा गांधी के लिए 12 बार अविश्वास प्रस्ताव विपक्षी पार्टियों की तरफ से। एक एक करके ये नाम भी आपको बताते चल रही हैं, क्योंकि अविश्वास प्रस्ताव में जवाब जिस मुद्दे को लेकर है उस पर देना होता है। लाल बहादुर शास्त्री के लिए 3 बार अविश्वास प्रस्ताव लाया गया है। राजीव गांधी के लिए 1 बार अविश्वास प्रस्ताव लाया गया है। तो देखिए किस प्रधानमंत्री के खिलाफ कितने बार अविश्वास प्रस्ताव लाया गया ये भी हम आपको एक एक करके बताते चल रहे हैं। पीवी नरसिम्हा राव जिनके लिए 3 बार अविश्वास प्रस्ताव लाया गया। अटल बिहारी वाजपेयी के लिए 2 बार ये प्रस्ताव लाया गया है। जवाहरलाल नेहरू के लिए 1 बार अविश्वास प्रस्ताव लाया गया। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए 2 बार लाया गया, पहली बार 2018 में और दूसरी बार इस बार ये अविश्वास प्रस्ताव लाया गया।
हालांकि जो संख्या बल है विपक्षी पार्टियों की तरफ से बेहद कम है, क्योंकि संख्या बल साबित करना बेहद जरूरी होता है। देखिए प्रस्ताव के समर्थन में कौन है? आईएनसी बताया तो 50 है, वही टीएमसी की बात करें 23 है इनके पास, और समाजवादी पार्टी के पास 3 है और अदर के पास 27 है। डीएमके के पास 24 और जेडीयू के पास 16 है। कुल सांसद जो है वो 143 हैं। तो ये एक एक करके आपको बताते चल रहे हैं, किसी के साथ नहीं है ये भी हम आपको बता रहे हैं कौन सी पार्टी किसके साथ है किसके साथ नहीं है, क्योंकि संख्या बल साबित करना होता है। अविश्वास प्रस्ताव जो लाया गया है उसके तहत विपक्षी पार्टियों को ये दिखाना होता है, ये बताना होता है कि उनकी संख्या बल कितनी है।